Hi friends and thanks for revisiting the channel तो आज का व्लॉग है, ये है about taking licence in Tokyo so currently मैं इसी प्रोसेस को फॉलो कर रहा हूँ। सो, मैंने अभी रिसेंटली मतलब एक कल ही आ, क्या क्या प्रोसीजर किया है फॉर लाइसेंस मैं आपको आज इसको डिटेल में इसके बताता हूँ। सो, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको जापान से रिलेटेड वीडियोज़ एंड इन्फॉर्मेशन मैं देता रहूँगा in coming videos so friends कल ही मैं Samezu गया था जो टोक्यो का लाइसेंस centre है। तो यहाँ पे दो और लाइसेंस centre आई थिंक एक Fuchu में है और एक और जगह पे बट Samezu जो मेरे घर से पास है शिनागावा मैं कल वहाँ गया था। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि कल क्या क्या प्रोसीजर मैंने फॉलो किए लाइसेंस से रिलेटेड। सो पहले टाइमिंग बताता हूँ, मैं एक्चुअली सेकेंड हाफ़ में गया था तो एज़ पर द इंटरनेट पहला स्लॉट जो है eight thirty to eleven thirty होता है then I think the services are stopped from eleven thirty to one and then one to four thirty आपका नेक्स्ट वर्किंग आवर होता है यहाँ पे what I could understand from the internet और एक्चुअली हुआ भी ऐसा, मैं सुबह तो नहीं जा पाया बिकॉज़ इट वॉज़ रेनिंग और मैं गया फिर अराउंड ट्वेल्व ओ क्लॉक में घर से निकला तो अराउंड वन ट्वेंटी के आसपास मैं वहाँ पहुँचा। सो, पहला मेरा मोटिव ये था कि मैं जस्ट डॉक्यूमेंटेशन चेक करा लूँ कि मैं मेरे पास जो जो डॉक्यूमेंट है वो रेडी है कि नहीं है कंप्लीट है कि नहीं है। अदरवाइज़ मैं किसी और दिन छुट्टी लेके जाता तो अगेन मेरी छुट्टी वेस्ट होती। ओके तो डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या लेके गया था? एक तो अपना RC original and then passport नया प्लस पुराना। So do carry the old passport also then आपका जूमिन ह्यो उसके बाद आपके ड्राइवर लाइसेंस का ट्रांसलेटेड वर्जन। अगर आपने अभी तक ट्रांसलेट नहीं कराया है तो जे के किसी भी ऑफ़िस जाके ट्रांसलेट करा लो। पहले मैं कानागावा रहता था तो मैंने कानागावा के जे एफ़ ऑफ़िस से ट्रांसलेट करा लिया था तो वो मैं लेके गया था। और एक फ़ोटोग्राफ जो आई थिंक जो मुझे याद है वो 4.5 point five into three point five तो मेरे साथ क्या हुआ था कि मैं फ़ोटोग्राफ नहीं ले जा पाया था। मतलब न्यू फ़ोटो नहीं थी तो मेरी एक पुरानी फ़ोटो थी जो ओवर साइज़ थी, एक फ़ोटो थी अंडर साइज़ तो लकीली मेरे पास एक फ़ोटो निकली जो एकदम परफेक्ट साइज़ बैठी तो एक उसमें मशीन होती है, उसमें they just fit the photo and उसमें पंच करते हैं वो साइज़ पे। तो पहले क्या होता है, जब आप पहुँचते हो तो there is no prior appointment required मैंने कोई फ़ोन नहीं किया, मैंने फ़ोन मिलाया भी था वहाँ पे तो वो कनेक्ट ही नहीं हो रहा था। सो, मेरा पर्पज़ था कि जस्ट जाके मैं पहले डॉक्यूमेंटेशन चेक कराता हूँ। सो, मैं गया तो उन्होंने मुझे एक नंबर दिया। तो जब आप पहुँचते हैं वहाँ पे तो आपको जाना है थर्ड फ्लोर पे जहाँ पे आपका है इंटरनेशनल लाइसेंस कन्वर्जन वाला सेक्शन। तो काउंटर्स लगे हैं वहाँ पे, आप जाओ उनसे बोलोगे कि मेरे को ये करवाना है the conversion of the licence, तो आपको वो एक नंबर अलॉट करेंगे। नंबर अलॉट करके जब आपका नंबर आएगा देन आपको अपने डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करने हैं टू दी द डिपार्टमेंट. मतलब वो विंडो है उसमें बैठे रहते हैं लोग, तो they will take the they take your documents और वो पीछे अपने को दे देते हैं, वेरीफाई करते हैं। देन आपको अगेन वेट करना है। After the verification is done वो आपको दोबारा बुलाएंगे उसी नंबर से, एंड देन कोई प्रॉब्लम है या कुछ है डॉक्यूमेंटेशन में कोई शॉर्टफॉल है तो वो बताएंगे, otherwise they will say it's okay. So मेरे केस में मेरे केस में ओके था, तो उन्होंने मुझे बोला as a next procedure pay the fee. So once the documents are verified और everything is okay then you have to pay the fee of two five five zero यानी ये इसकी एक रिसिप्ट मिलती है, तो वो काउंटर उसके साथ ही है। तो काउंटर्स लगे हैं सारे, तो आप जहाँ पे नंबर लोगे देन आप अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराओगे, उसके बाद आपको फ़ीस पे करनी है। जब फ़ी पे कर लोगे उसके बाद they will ask you to go to first floor, जहाँ पे आपका आई टेस्ट होगा। अब क्या है कि आई टेस्ट में एक वो रिंग होती है, उसमें एक बार ऊपर से कट होता है, एक बार लेफ्ट कट होता है, एक बार राइट कट होता है, एक बार डाउन कट होता है। वो आपको पढ़ के बताना है। उसमें एक में सबसे बड़ा साइज़ होगा, then size will get shorter shorter shorter. तो उसमें डिपेंड करेगा कि आपको आ, कैसे कैसे कट बताना है। So once eye test is done तो आपको दोबारा थर्ड फ्लोर पे जाना है उसी सेम काउंटर पे, और आपने आपको उनको सबमिट करना है वापस आई टेस्ट का रिजल्ट। तो जब वो आई टेस्ट आपका रिजल्ट ले लेंगे इमीडिएटली वो आपको कहेंगे कि आप साइड में आओ, मीन्स साइड में मीन द सेंस कि एक कॉरिडोर है, वहाँ जाके बैठने के लिए बोलेंगे, और उसमें आपको बोलेंगे कि आप आपका होगा रिटन टेस्ट। वो रिटर्न नहीं होता एक्चुअली, वो सिस्टम के ऊपर आपको ऑप्शन चूज़ करने होते हैं by touch touching the screen. तो वो टेन क्वेश्चन आपको आंसर करने होते हैं। टेन में से आपको सेवन आंसर करेक्ट आंसर आपके सेवन होने चाहिए, वो आपको आंसर करने हैं to clear the written test जिसे कहते हैं। अब वो जो टेन क्वेश्चन हैं आपको इंटरनेट पे ईजिली मिल जाते हैं। हाउएवर वो सारे सेम नहीं होते, आपके around five to six questions आपको सिमिलर मिलेंगे, नॉट सेम सिमिलर मिलेंगे, and four questions can be bit new, but but questions are very very easy. मैंने नाइन स्कोर किया था, आई डोंट नो किस क्वेश्चन में मेरी गलती हुई थी, उस वो रिजल्ट नहीं पॉपुलेट होता है, बट आई थॉट मेरे सारे सही होंगे, बट एक गलत हुआ, आई डोंट नो कहाँ गलत हुआ। So don't be over confident, just be confident, आपका uh, जो रिटर्न भी क्लियर हो जाएगा। सो, अगर क्वेश्चंस की बात करूँ तो will you follow the traffic rules and regulations and drive safely, तो of course will answer yes. तो एक वो था, एक था कि if ambulance is approaching and you are in a hurry, ये क्वेश्चन रिपीटेड है, and would you let ambulance go और नॉट, तो उसमें आपको देना है ऑफकोर्स कि आप एम्बुलेंस को जाने दोगे।
Then there is a question कि एक रेड लाइट है मतलब ऑलरेडी रेड है बट पुलिसमैन खड़ा है, वो आपको गाइड कर रहा है he is allowing you to go तो आपको फॉलो करना है कि नहीं करना तो वो आपको ऑफकोर्स फॉलो करना है। Then there is a there were questions like yellow line वाला और वाइट लाइन वाला if there is a yellow line can you cross it और not so of course you can not cross it if there is a white line you can cross it okay and ऐसे ही क्वेश्चन थे। फिर एक क्वेश्चन था about the U turn not allowed एक था कि नो एंट्री वाला साइन सो ऐसे सेट ऑफ़ टेन क्वेश्चन थे तो आप इजीली क्लियर कर सकते हो। Okay so once that is also done यानी कि आई टेस्ट हो डॉक्यूमेंट चेक हो गए आई टेस्ट हो गया आपका और आपका रिटन टेस्ट भी क्लियर हो गया। Then immediately they will ask you to go to the last step जो है सेकंड फ्लोर पे नंबर थर्टी पे। वहाँ जाके आपको एक डॉक्यूमेंट्स का सेट दिया जाएगा, वो आपको देंगे और आपको वो लेके जाना होता है उस सेक्शन में। वो क्या है, आपका जो एक्चुअल ड्राइविंग टेस्ट की डेट जो अपॉइंटमेंट है, वो बुक होता है वहाँ पे। तो ऐसा आपको एक सेट बना के देंगे वो, जैसे मेरे को भी दिया है, जिसमें आपके सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच जो कॉपीज़ है, वो आपको लेके जानी है वहाँ पे। और उसको आपको वहाँ पे फिर आपका अपॉइंटमेंट बुक करना है वो the actual test. Okay one more important information जो मैं शुरू में बताना भूल गया, मैंने मैनुअल के लिए ऑप्ट किया है, क्योंकि मैनुअल के लिए अगर आप ऑप्ट करते हो तो आप ऑटोमेटिक कार चला सकते हो means manual plus automatic. If you go only for automatic आपको मैनुअल ट्रांसमिशन अलाउड नहीं है। तो मैंने मैनुअल किया है, मेरा टेस्ट भी मैनुअल में ही होगा एंड ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक मैं चला सकता हूँ once I clear the test. Okay okay so जब मैं गया उस पर सेकेंड फ्लोर के काउंटर नंबर थर्टी पे तो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स सारे लिए मुझसे and then they issued a card छोटा सा जैसे डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड होता है, उतने साइज़ का कार्ड एक इशू किया। बाहर एक मशीन थी, उन्होंने बोला इसमें इंसर्ट करो प्रेस करो एंड then उसमें एक कैलेंडर ओपन होता है। तो कैलेंडर में क्या है कि सारी वो ग्रेड आउट थी कि मतलब अनअवेलेबल था। तो नेक्स्ट नेक्स्ट जाके तो अर्लीस्ट डेट जो मुझे मिली है अभी वो है अगस्त की। सो एटलीस्ट मान के चलो कि मई जून जुलाई मई तो एंड था जून जुलाई अगस्त तो अराउंड ढाई महीने का वेटिंग पीरियड है अभी एज ऑफ़ now Tokyo में। बट द थिंग इज़ उन्होंने एक नंबर दिया था कॉन्टैक्ट सेंटर का। इफ़ इन केस आपको जल्दी टेस्ट करना है, जल्दी ड्राइविंग टेस्ट लेना है तो आपको रेगुलर कॉन्टैक्ट करते रहो। If there is any vacant spot in that particular two and half month जो भी आपके बीच का ड्यूरेशन है तो आप उसको प्रीपोन करा सकते हो। पोस्टपोन के लिए भी आपको वही प्रोसेस फॉलो करना है। अगर आपको पोस्टपोन करानी है डेट तो आप उसको कॉल करके आपका नंबर जो उसमें दिया होता है बी समथिंग समथिंग अल्फान्यूमेरिक रहेगा, और उसके बाद आप पोस्टपोन भी करा सकते हो। तो वो सब करा लोगे तो you are done with the first days of process. तो दोस्तों ये था सारा प्रोसेस जो मैंने एक दिन में निपटाया। मुझे लगे करीब करीब थ्री टू three three and half hours लगे। मैं अराउंड वन थर्टी पहुँचा था तो अराउंड थ्री थर्टी फ्री हुआ था मैं। सो, हाँ around two two and half hours के आसपास लगा था मुझे। So do carry all the documents in advance मैं डॉक्यूमेंट लिस्ट भी डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में। Samezu का मैं एड्रेस भी डाल दूँगा। Samezu के लिए आप क्या कर सकते हो, शिनागावा स्टेशन पहुँचो। शिनागावा स्टेशन से ताकानावा गुच्ची साइड जाओ। वहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ोगे, लेफ़्ट हैंड में मोड़ोगे उतर के तो there is a bus stand. वहाँ से बस स्टैंड से आप सीधा Samezu driving test centre के सामने ही बस उतारती है, बिल्कुल वहीं पे ही स्टैंड है। वहाँ से आप 20 मिनट की ड्राइव है वहाँ से बस राइड है, तो वहाँ जाके आप पहुँच सकते हो। उसका एड्रेस का लोकेशन मैं सब Samezu का मैं गूगल लोकेशन भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। सो, दोस्तों यही था मेरा अभी तक का ब्लॉग, और जो जैसे जैसे नेक्स्ट मैं लाइसेंस के लिए आगे बढ़ूँगा मैं नया ब्लॉग डाल दूँगा। When I go for the practice for the driving, जो सर्किट में प्रैक्टिस करूँगा। उसमें भी उन्होंने कॉन्टैक्ट डिटेल दी थी कि यहाँ पे कॉन्टैक्ट करके आप बुक कर सकते हो फॉर प्रैक्टिस, मैंने पूछा था, वो भी मैं डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में इंफॉर्मेशन। बट सुना है कि it is hardly available, mean usually fully packed book रहता है, तो एडवांस में बुक करने की कोशिश आपको रेगुलर कॉल करके करना पड़ेगा। तो वो भी मैं डाल दूँगा इसमें डिस्क्रिप्शन में, तो आप वो भी कर सकते हैं try. So that's all from my side friends regarding the license procedure in Tokyo. कुछ है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालना, I will try to answer it with the complete information. हो सकता है अभी भी कुछ इन्फॉर्मेशन शॉर्टफॉल रह गया हो इस वीडियो में, सॉरी फॉर that. सो जैसा जैसा कुछ होगा आप कमेंट डालना, मैं आपको हेल्प करूँगा इसमें। So thanks for watching the video, और बहुत जल्दी नई वीडियोज़ आने वाली है घूमने फिरने वाली और टोक्यो जापान के बारे में। So thanks for watching and please do subscribe and meet you in the next video. Bye bye guys, take care.